नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KD CLASSES INDIA में। इस वीडियो में B.ED के B.ED और BTC में जो केस चल रहा है SUPREME COURT में, उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। उसका ऑर्डर आने वाला है, उसका रिजल्ट कब आएगा? 12 अक्टूबर 2022 को ये फैसला आने वाला है SUPREME COURT का। अब इसमें जानने वाले हैं कि किसका पक्ष में जा सकता है इसका रिजल्ट। तो इसमें किसका पक्ष भारी है ये देख लीजिए। जैसे B.ED में कौन से कौन से पक्ष भारी हैं। हिमाचल प्रदेश में जो वैकेंसी निकली थी उसमें B.ED को वैलिड माना गया था वन टू फाइव के लिए। जो वन टू फाइव वैकेंसी निकली थी हिमाचल प्रदेश में, उसके लिए वैलिड माना गया था B.ED को। और है झारखंड, झारखंड में भी वैलिड है वन टू फाइव B.ED के लिए। और डी ट्रिपल एस भी दिल्ली में, उसमें भी वैलिड है। और 2018 में जो यूपी में वैकेंसी निकली थी उनहत्तर हज़ार की, उसमें भी वैलिड है वन टू फाइव। अब इसमें क्या है, जैसे अब यूपी में अगर मानते हैं कि बी, B.ED वैलिड नहीं किया जाए तो उसमें ये दिक्कत आ जाएगी कि जो वैकेंसी आई थी उनहत्तर हज़ार वाली, उसमें से उसमें जो B.ED में लग, B.ED वाले लगे थे वन टू फाइव में, उनको निकालना पड़ेगा। तो इसकी वजह से ये बैल, इसमें वैलिड ही माना जाएगा, क्योंकि इसमें पिछली वाली वैकेंसी में दिक्कत आ सकती है। और इसमें एनसीटी का क्या कहना है, एनसीटी का 2018 में जो गजट निकला था उसके अनुसार क्या था, उसमें वन टू फाइव वैलिड माना गया था। और उसमें कहा गया था कि इस, इसमें ब्रिज कोर्स कराया जाएगा, जो B.ED वाले इस वैकेंसी में सिलेक्टेड होंगे उनको, तो ब्रिज कोर्स सिलेक्शन होने के बाद कराया जाएगा। और इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी अपना पक्ष रखा था और वो भी उन्होंने भी माना था सेंट्रल गवर्नमेंट ने। अब BTC का क्या है, BTC में कौन से कौन से पक्ष हैं। BTC में अब राजस्थान का हार्ड कॉपी ऑर्डर आया है, उसमें वन टू फाइव वैलिड नहीं माना गया है। जो बी, B.ED किए हुए हैं उनके लिए वन टू फाइव वैलिड नहीं है। और यूपी टेट का रिजल्ट रोक दिया गया है, वो इसकी वजह से रोक दिया गया है कि अगर वन टू फाइव वैलिड किया जाए तो उसके बाद निकालेंगे या नहीं किया जाए, वो कोर्ट के ऊपर डिपेंड है। फिर भी बी, यूपी, यूपी में जो वन टू फाइव वैलिड के लिए वैलिड के पक्ष में है यूपी में। और आरटीई एक्ट 2009 में भी लिखा है कि जो BTC के स्टूडेंट अगर कम पड़ जाते हैं, जैसे प्राइमरी की वैकेंसी में अगर BTC के स्टूडेंट कम पड़ जाते हैं तो B.ED के स्टूडेंट ले सकते हैं।
और अगर ज़्यादा हैं तो नहीं लेंगे उनको। तो इसमें BTC के पक्ष में तो ये है और B.Ed के पक्ष में ये है। फिर भी ज़्यादातर ज़्यादातर राज्य और सभी B.Ed के पक्ष में ज़्यादा हैं। अब इसके रिजल्ट क्या किसके पक्ष में जा सकता है, B.Ed ये SUPREME COURT का ऑर्डर किसके पक्ष में जाएगा, आप आपके बारे में आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, तो आप कमेंट कीजिए। आप क्या चाहते हैं कि कौन से पक्ष में जाना चाहिए, आपके अनुसार कौन से पक्ष में जा सकता है, उसके बारे में आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।